सो गाइस आज है हमारे पास में lava blaze 2 5G smartphone और इसमें ना काफ़ी कमाल के फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर रिंग लाइट देख सकते हैं। इसी तरह आप कैमरे में भी रिंग लाइट देख सकते हैं। आप एक टाइम में दो एप्लीकेशन चला पाएंगे अपने फ़ोन में स्प्लिट स्क्रीन में, और फ्लोटिंग विंडो भी आपको इसमें मिल जाता है। और आप कॉल रिकॉर्डिंग कर पाएंगे ऑटोमेटिकली, सामने वाले बंदे को पता भी नहीं चलेगा। तो इस तरह के काफ़ी कमाल के थर्टी प्लस फीचर्स मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। मेरा नाम एहसान है, आप देख रहे हैं tech to ahsan चैनल। चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं।
नेक्स्ट गाइस, आप दो एप्लीकेशन को एक साथ में यूज कर सकते हैं। पहले तो आपको एक एप्लीकेशन ओपन कर लेना है और यहाँ पर प्रीवियस में क्लिक करना और ये जो हमारा आइकन है इसमें आप क्लिक करिएगा और यहाँ पर स्प्लिट टॉप वाला ऑप्शन मिल जाता है। ये हमारा एप्लीकेशन ऊपर चला गया है। इसके साथ में हम ये जो डायलर है इसे ओपन कर लेते हैं। अब आप देखेंगे ऊपर साइड में जो हमारी मैसेज है वो चालू हो चुकी है और नीचे साइड में जो हमारा कॉन्टैक्ट है मतलब डायलर है वो ओपन हो चुका है। तो इस तरह से आप इनको ऊपर नीचे भी कर सकते हैं। नेक्स्ट आप ना ये जो डायलर है इसे हटा सकते हैं और जो लावा का डायलर है उसे ला सकते हैं, जिससे कि आप कॉल रिकॉर्डिंग कर पाएंगे ऑटोमेटिकली। सो गाइस, इसके लिए आपको फोन की सेटिंग में आ जाना है। फोन की सेटिंग में आने के बाद में एस में आना। अब यहाँ पर अल्टरनेटिव डायलर पर क्लिक करिएगा और ये जो आपका डायलर है ना, लावा का डायलर आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आप चूज कर लेना। अब चूज करने के बाद में आप देखेंगे जो आपका डायलर है ये हट जाएगा यहाँ से। आ, ये वाला डायलर देखो ये कन्वर्ट हो चुका है, दूसरा डायलर आ चुका है। इससे ना आप अपनी जो कॉल रिकॉर्डिंग है वो कर पाएंगे। इसके लिए थ्री डॉट पे क्लिक करना, सेटिंग में आना और यहाँ पर आप देखेंगे ऑटोमेटिकली कॉल रिकॉर्डिंग पर क्लिक करिएगा और इसे आप चालू कर लेना। अब आपकी जो कॉलिंग है ना वो ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड होने लगेंगी और सामने वाले बंदे को भी पता नहीं चलेगा कि आप कॉल रिकॉर्डिंग कर रहे हैं करके। या फिर आप पर्टिकुलर किसी नंबर को ऐड करना चाहते हैं कि उसी नंबर की बस कॉल रिकॉर्डिंग हो, तो आप यहाँ पर ऐड कॉन्टैक्ट में करके उसी बंदे की बस कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। गाइस, इसी के नीचे एक्सेसिबिलिटी पर आना और यहाँ पर ये जो ऑप्शन है ना नॉइस रिडक्शन वाला, इसे चालू कर लेना, जिससे कि आप कहीं मार्केट वगैरह में खड़े हैं तो आपको ना आइट साइड की चैं चीं वाली आवाज़ आती रहती है, हाँ उसी तरह की। तो आप यहाँ पर इसे चालू करने के बाद में वो नॉइस रिडक्ट हो जाएगी और सामने वाले को आपकी जो वॉइस है ना वो क्लियर सुनाई देने वाली है। तो इसे भी आप चालू कर लेना। नेक्स्ट आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद में आपको सिक्योरिटी पर क्लिक करना है। सिक्योरिटी पर क्लिक करने के बाद में आपको इतने सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि गाइस ये वाला ऑप्शन आप देखेंगे ऐप लॉक वाला। ऐप लॉक पर क्लिक करिएगा। आप किसी भी एप्लीकेशन को यहाँ से लॉक करना चाहते हैं वो एप्लीकेशन लॉक हो जाएगा। जैसे कि मैं ये मैसेज कर लेता हूँ और ये जो हमारी फोटो है इसे मैं कर लेता हूँ। अब ये जो हमारे एप्लीकेशन है ना वो लॉक हो चुके हैं। तो आप यहाँ पर आके किसी भी एप्लीकेशन को लॉक या फिर अनलॉक कर सकते हैं। मैं अभी इनको अनलॉक कर देता हूँ। अब एक स्टेप बैक आना है आपको और एक स्टेप बैक आने के बाद में यहाँ पर आपको और ऑप्शन मिलते हैं मोर सिक्योरिटी सेटिंग, इसमें क्लिक करिएगा। ऐप पिनिंग वाला ऑप्शन मिलेगा, इसे आप चालू कर लेना। ऐप पिनिंग क्या है मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि आपका जो दोस्त है आपसे फोन मांगा और एक एप्लीकेशन जैसे कि ये वाला एप्लीकेशन आपने चालू करके दिया है, अब इसके अलावा ना वो बहुत सारे एप्लीकेशन चालू करके देखता रहता है, या फिर आपके घर में बच्चे हैं, जैसे कि आपने उनको एक एप्लीकेशन ओपन करके दे दिया यूट्यूब वगैरह, अब वो ना वो यूट्यूब को काट करके और दूसरे एप्लीकेशन भी खोलते रहते हैं। तो आप ना क्या करना, ये एक एप्लीकेशन को चालू करना और यहाँ पर प्रीवियस पर क्लिक करिएगा और यहाँ पर आपको क्लिक करके रखना है ऐसे, और अब ये आपको पिन वाला ऑप्शन मिल जाता है, आप पिन कर देंगे ना तो आपका जो एप्लीकेशन है ये वाला एप्लीकेशन पिन हो चुका है। अब ये बैक करेंगे या फिर मेन्यू दबाएंगे तो ये कुछ भी नहीं आने वाला है, सिर्फ ये वाला एप्लीकेशन बस चलेगा, इसके अलावा कोई भी एप्लीकेशन ओपन नहीं हो सकता है। अब इसे आप हटाने के लिए मतलब काटने के लिए क्या करना है, ये दो फिंगर से इस तरह से प्रेस करना तो आपका जो ना फ़ोन है वो पहले के जैसा नॉर्मल हो जाएगा। तो ऐप पिनिंग वाला आप ऑप्शन समझ गए होंगे, ये वाला आप इसे चालू या बंद कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको फिर से अपने फ़ोन की सेटिंग में आना है और सेटिंग में आने के बाद में स्मार्ट टच वाला ऑप्शन मिल जाता है, स्मार्ट टच पे आना और इसे आप चालू कर लेना। अब आप देखेंगे जो आईफोन में पहले फीचर्स मिलता था वो वाला आपको यहाँ पर फीचर्स मिल जाता है। डायरेक्टली आप किसी भी एप्लीकेशन को यहाँ ओपन भी कर सकते हैं, या फिर ये आप लॉक करना चाहते हैं, सेटिंग में जाना चाहते हैं, या फिर यहाँ पर आपको जेस्चर वाला ऑप्शन मिल जाता है। आप जेस्चर में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप ऐसे सेट कर पाएंगे कि इसमें डबल क्लिक करेंगे तो क्या होना चाहिए, या फिर लॉन्ग प्रेस करेंगे तो क्या होना चाहिए, वो आप सारा यहाँ पर सेट कर सकते हैं। जैसे कि आप इसमें क्लिक करेंगे तो आपका फ़ोन बैक आ जाएगा और ये ऑटोमेटिकली हाइड हो जाए आप चाहते हैं तो ये देखो इसमें क्लिक करना और ये तीन सेकंड के बाद में ऑटोमेटिकली हाइड हो जाता है। ये देखो हाइड हो चुका है, आप इसका काम नहीं कर रहे हैं तो ये हाइड हो जाएगा और आप इसमें क्लिक करेंगे तो ये फिर से निकल के आ जाता है। तो इसे भी आप चालू या बंद कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको ना फोन की सेटिंग में ही आना है और फोन की सेटिंग में आने के बाद में फोन अबाउट में आ जाना। अब फोन अबाउट में आने के बाद में देख सकते हैं गाइस यहाँ पर आपको एट जीबी और प्लस एट जीबी और आप एक्सटेंड कर सकते हैं अपनी मेमोरी को, मतलब आठ जीबी और बढ़ा लेंगे। Eight GB plus eight GB sixteen GB आपका जो रैम है ना फोन का रैम वो बढ़ जाने वाली है। यहाँ पर आप एट जीबी में सेलेक्ट करना और रिस्टार्ट अपने फोन को कर लेना, जिससे कि आपकी जो मेमोरी है रैम है वो बढ़ जाएगी। नेक्स्ट आपको अब फिर से फोन की सेटिंग में आना है और थोड़ा सा नीचे आना, आपको एक ऑप्शन मिलेगा सिस्टम वाला, सिस्टम पर क्लिक करिएगा और यहाँ पर आप देखेंगे एक ऑप्शन मिलेगा मल्टी यूजर वाला, इसे चालू कर लेना। इसका मतलब मैं आपको बता देता हूँ, आपका जो फोन है ना एक और क्लोन एप्लीकेशन की तरह आपका जो फोन है वो भी क्लोन हो जाता है। ऐड गेस्ट पर क्लिक करिएगा, आप जो आपका फोन है ना पूरा जैसे न्यू का तरह हो जाएगा और आप अपने फोन को किसी को भी दे सकते हैं। आपका ये जो सारी सेटिंग है वो एक तरफ रहेंगी और आप ये वाले गेस्ट मोड को चालू करके देंगे किसी बंदे को तो आपका जो फोन है ना गेस्ट मोड की तरह ही रहने वाला, मतलब न्यू रहेगा, वो कुछ भी एक्सेस वगैरह नहीं कर पाएगा, गैलरी वगैरह या फिर कॉल हिस्ट्री या कुछ भी दिखेगा नहीं। ये जो नया फोन है वैसा हो जाएगा और जो आपका जो आपका असली फोन होता है वो अलग रहने वाला है। ये देखो हमने जो सेटिंग किया था, ये जो फोटो वगैरह है या कॉन्टैक्ट कुछ भी यहाँ पर नहीं मिलने वाले हैं। आपका जो नया फोन होता है वैसा बन जाएगा, मतलब दो फोन आपका बन जाने वाले हैं, डबल फोन। तो इसे भी आप ट्राई करना गेस्ट मोड को। और गाइस आपको अपना जो नॉर्मल फोन करना है, पहले की तरह आपका जो फोन है उसे करना है, तो यहाँ पर स्टेटस बार में आना और ये जो ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है ये वाला, आप इसमें क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पर रिमूव गेस्ट मोड मिल जाता है और आपका जो ऑनर है मतलब आप खुद हैं, इसमें आप क्लिक करेंगे तो जो आपका फोन है ना स्विच हो जाएगा, आपका जो ऑनर मोड में आ जाएगा। अब आप देखेंगे जो हमारे पहले के एप्लीकेशन ओपन थे इतने सारे वो आ चुके हैं। तो इसी तरह आप एक ही क्लिक में कर पाएंगे। ऊपर साइड स्टेटस बार में आना और इसमें आप क्लिक करिएगा, यहाँ पर गेस्ट मोड करेंगे तो गेस्ट मोड हो जाएगा ये ऑटोमेटिकली। देखो ये जो हमारा फ़ोन है अभी गेस्ट मोड में हो चुका है। नेक्स्ट आपको ना अपने फ़ोन की सेटिंग में आना है और थोड़ा सा नीचे आ जाना। यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन मिल जाते हैं जैसे कि नेविगेशन बार, इसमें आप क्लिक करिएगा और ये जो आपकी आप बटन देखने को मिल रही हैं इनको हाइड करना चाहते हैं तो हाइड कर सकते हैं। आपका जेस्चर चालू हो जाएगा, इसे मैं चालू करके बता देता हूँ। मैंने ये कर लिया जेस्चर, देख सकते हैं ये हमारे हाइड हो चुके हैं। अब आप इस तरह से करेंगे तो आपका फ़ोन बैक हो जाएगा और ये जो फीचर्स है सभी के फ़ोन में मिल जाता है, मैंने आपको बता दिया नॉलेज के लिए। नेक्स्ट आपको ना अपने स्टेटस बार में आना है कंट्रोल पैनल में, और यहाँ पर जो आइकन देखने को मिल रहे हैं इनमें ना बहुत सारे काम के एप्लीकेशन है, मतलब आइकन है। यहाँ पर सबसे पहले तो लोकेशन आप बंद करके रखिएगा, जिससे कि आपकी जो बैटरी है ना वो बहुत ज़्यादा बचती है। लोकेशन चालू रहेगी तो बैटरी बहुत ज़्यादा खपत होती है, तो इसे आप बंद ही रख लेना। मैं अभी बंद कर लेता हूँ इसे। अभी आप देखेंगे लोकेशन बंद हो चुका है। और इसे ना थोड़ा सा इधर साइड में करेंगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि आप कैलकुलेटर यहाँ से ओपन कर सकते हैं या फिर यहाँ पर डार्क मोड कर सकते हैं। स्क्रीन रिकॉर्डिंग आप करना चाहते हैं तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग आप यहाँ से कर सकते हैं स्टेटस बार से ही। और यहाँ पर भी और भी ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था एक्स्ट्रा डिम वाला ऑप्शन मिल जाता है, तो आप यहीं से एक्सेस कर पाएंगे एक्स्ट्रा डिम को भी। इसी तरह गाइस आप थोड़ा सा इधर आना और यहाँ पर आपको डीएनडी वाला ऑप्शन मिलेगा, ये देख सकते हैं आप। डीएनडी को आप चालू कर लेते हैं ना, मतलब पहले तो इसे सेटिंग कर लेना, आप सेटिंग में आना, प्रेस करने के बाद में, और यहाँ पर पीपल सिलेक्ट कर लेना। अब आप सिर्फ चूज कर सकते हैं कि आप किस वाले नंबर से कॉल नहीं आना चाहते हैं, मतलब कि कोई आपको ज़्यादा डिस्टर्ब कर रहे हैं तो उसका नंबर आप यहाँ पर डाल सकते हैं, जिससे कि उसी वाले बंदे का कॉल या मैसेज नहीं आएगी, do not disturb में आपका फोन रहेगा तो। और बाकी लोगों का आपका जो मैसेज है या फिर कॉल है वो आने वाली है, तो आप यहाँ से do not disturb को सेट कर सकते हैं। और यहाँ पर नीचे ऐप्स पर क्लिक करके सेट कर पाएंगे कि जो एप्लीकेशन को आप do not disturb में डाल देंगे उस वाले एप्लीकेशन से कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह नहीं आएगी। और इसके ऊपर में एक ऑप्शन मिल जाता है क्यूआर कोड वाला। अब यहाँ पर आप ना किसी भी क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं, जैसे कि आपको फोन पे करना है, गूगल पे करना है, पेटीएम करना है, तो डायरेक्ट स्टेटस बार में आओ और यहाँ पर ये जो क्यूआर कोड है ना इसमें आप क्लिक कर दो तो आप डायरेक्टली फ़ोन पे या फिर कुछ भी कर सकते हैं। और गाइस यदि आपको और भी आइकन यहाँ पर लाना है, ऐड करना है, तो यहाँ पर पेंसिल पर क्लिक करिएगा, इतने सारे आपको ऑप्शन मिल जाते हैं। इनको आप यहाँ पर डिलीट कर सकते हैं या फिर ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर कैमरा या फिर ये सुपर स्क्रीन, यहाँ पर ये बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। मैं आपको इनको ऐड करके बता देता हूँ। यहाँ पर ला लिया मैंने एक और, इसको भी ला लेता हूँ। तो इस तरह से ये आ चुके हैं। अब आप देखेंगे ये ऑप्शन आ चुके हैं। अब जैसे कि ये वाला ऑप्शन मिल जाता है सुपर स्क्रीन वाला, इसमें आप क्लिक करिएगा। अब क्लिक करने के बाद में गाइस आप देखेंगे आपको फनी कोई स्क्रीनशॉट लेना है इस तरह की, तो आप यहाँ पर क्लिक करिएगा डूडल्स में और यहाँ पर आप देखेंगे इतनी स्क्रीनशॉट आप निकल निकल जाएगी। और आप सेव करेंगे तो ये जो हमारी स्क्रीनशॉट है इतनी बस निकल चुकी है। मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ, ये देखो इतनी। आप अपने हिसाब से जो भी स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं।
सो गाइस I hope कि आज की जो वीडियो है आपको पसंद आई होगी। आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और यहाँ पर इसी वाले फोन से रिलेटेड वीडियो देखने को मिल जाएंगे, इनको भी आप क्लिक करके देख सकते हैं। Thanks for watching this video.